आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
ये हमारे पास एक मैचिंग दिया गया है कॉलम वन और कॉलम टू। तो चलिए पहले कॉलम टू से स्टार्ट करते हैं और इस टर्मिनोलॉजी को क्या कहते हैं वो देखते हैं। पहले है एक्रासीन। एक्रासीन क्या है? ये एक केमिकल है जो कि सिक्रीट होता है कौन से ऑर्गेनिजम्स में? मिक्स एमीबा में। और इसका फंक्शन जो होता है वो केमोटैक्टिक एजेंट होता है। मतलब ये लोग क्या करते हैं, केमिकल सिग्नल्स आर पार करते हैं। केमिकल सिग्नल्स जैसे हम लोग के न्यूरॉन्स करते हैं वैसे इन लोगों के एक्रेसिन्स करते हैं। ये केमिकल है और ये छोटे ऑर्गेनिज्म जैसे स्माइल माउंट्स में पाए जाते हैं। तो इसका जो करेक्शन है या फिर इसका जो मैचिंग है वो किससे हो जाएगा? वो होगा कम्युनल प्रोटिस्टन से। कम्युनल प्रोटिस्टा जो होता है, प्रोटिस्टा ग्रुप में क्या होता है, हमारा स्माइल माउंट्स जो है वो आ जाता है, स्लाइम मोल्ड्स। तो ये हमारा मैच हो जाएगा एक्रेसिन से। नेक्स्ट है हमारा पैरामाइलम। पैरामाइलम क्या है? ये रिजर्वियर ऑफ कार्बोहाइड्रेट है जो कि प्रोटोजोआ और एल्गे में भी पाए जाते हैं। और ये क्या होता है कि एल्गे में पाए जाने के लिए ये स्टार्च के समान जो है इनका प्रोडक्शन रहता है या फिर इनका वैल्यूएशन रहता है स्टार्च के समान। और इसीलिए ये क्या होता है, किंगडम, प्लांट किंगडम से लेके एनिमल किंगडम में भी यूज होता है, एनिमल किंगडम में, क्योंकि ये एक फूड चेन में आ जाता है किंगडम में, इसीलिए अंदर आ जाता है, किंग, एनिमल किंगडम में भी ये चला जाता है इसीलिए। तो चलिए देखते हैं इसका क्या होगा, पैरामाइलम का इसीलिए होगा connecting link between plant and animal, क्योंकि दोनों में जो है ये पैरामाइलम यूज होता है। नेक्स्ट है हमारा मेसोकैरियन। मेसोकैरियन क्या है? कैरियन का मतलब जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस से हम लोग जानते हैं कि कैरियन कहते हैं, और मेसोकैरियन तो ये एक मेंबर है जो कि कौन से फैमिली का है, ये फाइलम डाइनोफ्लैजिलेट फैमिली का है, डाइनोफ्लैजिलेट फैमिली। और इसमें क्या होता है कि इसके जो न्यूक्लियस होते हैं ये बड़े ही कंडेंस्ड फॉर्म में रहते हैं और इनमें बायोलुमिनेंस के सब्सटेंस रहते हैं जो कि रात को क्या करते हैं, लाइट इल्यूमिनेट करते हैं। तो हमारा जो थर्ड वाला मेसोकैरियन है इससे क्या होगा, ये हमारा बायोलुमिनेसेंस ग्रेन्यूल से मैच होगा। नेक्स्ट है हमारा ऑक्सोस्पोर। तो ऑक्सोस्पोर क्या है? ऑक्सोस्पोर एक गोल्डन ब्राउन क्या है, डाइनोफ्लैजिलेट है, golden brown dinoflagellate, golden brown. और ये क्या करता है, इसको हम लोग ज्वेल्स के नाम से जानते हैं क्योंकि डाइनोफ्लैजिलेट्स एक ऐसा ग्रुप है जिसको बहुत ही सुंदर ग्रुप माना जाता है और इसको ज्वेल्स ऑफ प्लांट किंगडम के, अम, भी बोला जाता है। इसीलिए ऑक्सोस्पोर जो है ये क्या होगा, ज्वेल्स ऑफ प्लांट किंगडम हो जाएगा। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग देखें तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाता है डी वाला, क्योंकि ये पहले मैच कर लेते हैं कि connecting link between plant and animal जो है ये होता है पैरामाइलम का। नेक्स्ट आता है बायोलुमिनेसेंस ग्रेन्यूल जो कि कहाँ पाया जाता है, तो हमारा मेसोकैरियन में पाया जाता है। फिर है ज्वेल्स ऑफ प्लांट किंगडम जो कि हमारा ऑक्सोस्पोर है, और कम्युनल प्रोटिस्टेंट जो है ये एक्रासिन है। तो इसी हिसाब से डी वाला ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्ट हो जाता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।